योगर सेहरमन जीवन के लिए बहुत जरूरी माना चाता है और हो भी क्यों ना आखिर योग के फायदे ही इतने हैं योग शुगर कब्स जैसे बिमारीوں से लणने में मदद करता है योग और ध्यान मन की शन्टी और बहतर सेथ के लिए जरूरी माना चाता है चलिए आज हम कुछ ऐसे ही आसनों के लिए बात करेंगे और देखेंगे कि ये आसन हमें किस तरह फायदा पुझा सकता है सबसे पहले आसन के लिए हम जमीन पर पीट के बर लेट जाएं दोनों हाथों को गहरी सांस बरते हैं उपर और सांस चोड़ते हुए अपने पैरों को 60 डिग्री तक उठाएं इस क्लिए को सांस लेते हुए हमने उपर जाना है और सांस चोड़ते हुए उपर तक आजाना है इसे भी 10 पर करें पेरों को 60 degree से उपर नहीं लेके जाना है आपको सिरफ 60 degree एंगल तक ही पैर को उठाना है जैसे हम सांस लेते हुए पैर उपर लेंके जाएंगे हाथों को दोनों पैर के बीच में प्रीथें और लास्ट में 10 counts करने के बार गहरी सांस भरते हुए hold करेंगे 10 seconds के लिए इससे आपके पेट की अद्रित चर्बी जो भी है वो खटेगी और आपकी बैक मचबूत होगी सेकेड आसन के लिए हम अल्टर बाई ओल्टर अपने नीज को फोल्ड करते हुए तमी के साथ बेकुल दपाते हुए उसको फोल्ड करते हुए फिर छोड़ेंगे घैरी सांस लेते हुए और सांस चोड़ते हुए उपर आएंगे और फिर थोरी देट के लिए रुष्राप करेंगे and then stretch back and then up, breathe in and breathe out. Again breathe in, back and breathe out, up, breathe in, back and breathe out, up. Last minute, take a deep long breath and hold it for 10 seconds. पाउनुक्त आसन का ये फैदा है कि आपको इससे कॉंस्टिपेशन की प्रॉलम से रिलीफ मिलता है, आपकी पैक पेंड में ये बहुत ही असदार होता है, पर ग्याद रहें कि इसमें आपको अपने पेट को अच्छे से दबाब देना है और दुवारा नेक्स आसन के लिए दोनों पैरों को उसी तरीके से घहरी सांस लेते हुए सांस चोड़ते हुए उपर आएंगे और पैरों को दबाब देंगे, फिर से सांस लेते हुए वापिस चाहेंगे और सांस चोड़ते हुए उपर आएंगे, इस क्रिया को भी आपने दस पार दोराना है और लास में गहरी सास परते हुए इसको होल्ड करना है अकसर लोग सोच पैटते हैं कि योग केवल शरीर को लचीला बनाने के लिए ही किया चाता है लेकिन ऐसा नहीं है योग के धेरो आसन है जिनके कई फायदे हैं योग की साहता में आप जीवन वर जवान और स्वस्त बने रह सकते हैं अकसर लोग योग को एक धीमा माध्य मान लेते हैं लेकिन ऐसा है नहीं योग आपको हेल्थी रहने में कई तरह से मदद कर सकता है तो इस तरह से हम अपने स्वास को छोड़ते हुए वोल्ड करते हुए 10 सेकिंड के लिए रिलीव करेंगे नेक्स पोस्ट के लिए दोनों हाथों को सिर्ग के उपल दे जाते हुए गहरी सांस भरेंगे और उसके पार सांस छोड़ते हुए दोनों बैर उपर याद रखे 65 डिगर अंगल तक लेकर जाएंगे और इसे भी 10 सेकिंड तक नगातार करेंगे उसके बाद हम करेंगे कोप्रा पोस इसके लिए हम जमीन पर पेट के बल लेट जाए और उसके बाद धिमी गति से सांस लेते हुए उपर आएंगे और धिमी गति से सांस छोड़ते हुए नीचे वापिस फ्लोर आएंगे याद रहे कि सांसों की जो गती है वो आपके धेमी रहनी चाहिए तेज से सांस ने लेनी है तो धेमी गती से सांस लेते हैं उपर और धेमी गती से सांस लेते हैं निचे यह आपकी पेट की चर्वी पे बहुत जबर्दस असर दिखाता है और लास में दस काउंट के लिए गहरी सांस भरेंगे, टेकर डीप लॉंग ब्रीज आंड स्रच आप एक दो तीन चार पान छे साथ आर नौंग दस लोली और स्लोली ब्रीज आउट और कम बैक नेक्स आसन के लिए करेंगे, दोनों हाथों को श्रेट रुखेंगे और पैक को सीधा। सीधी सैंस भरत यानी सैंस भरते हूंए उपर आएँगे, और एक दो, second के लीजिए, सांस छोड़ते हूंए निचा आएएंगे। इसमें आपको पूरी बॉरी अपनी नाफिके बार उठानी है, यह अबक कुछ आसन जो आपको बहुत ही एनरजेटिक बनाते हैं उम्मीद करती हूँ कि आपको अच्छे लगे होंगे सो प्लीज लाइक श्यर सब तो मैं चनल थैंक्स पर वाच एंड स्टेए फिट विद विद्योग बबाई